Next question. Uh, question say three capacitors of capacitance 3, 9 and uh, 18 microfarads are connected once in series, then in parallel uh, in uh, and another time in parallel. सवाल ये रेशियो ऑफ equivalent capacitance अपने उसमें क्या होएगा, capacitance in the two cases क्या होएगा। बहुत ही सिंपल सवाल है। अपने को बात पता है कि पहले जो दो सिनेरियो दिए हुए हैं उनको फोटो बना लेते हैं। सो हमारा फिगर ही कहता है कि आपने तीन का कैपेसिटर हैं C one, C two, C three, उनको जब आपने सीरीज़ में लगाया है तो यहाँ पे आपका सी इक्वलेंट जो है वन बाय सी इक्वलेंट वो हो जाएगा one by C one plus one by C two plus one by C three. जब आपने इन्हीं तीनों को पैरेलल में लगाया है, सो आपने जब इनको पैरेलल में लगाया है तो आपका सी इक्वलेंट हो जाएगा C one plus C two plus C three. बस हमें यहाँ डेटा रखना है और हमारी वैल्यू आ जाएगी। सो, पहले वाले केस में जब हम इसको कैलकुलेट कर रहे हैं तो इसका वन बाय सी इक्वलेंट इसको यहाँ सॉल्व कर लेते हैं। So one by C equivalent उसको सी इक्वलेंट वन कह देते हैं या उसको सीरीज़ कह देते हैं सी एस, ये हो जाएगा। सो वन बाय जो हमें डेटा दे रखा है वो है तीन, नौ और अट्ठारह। So one by three plus one by nine plus one by eighteen, इसका एलसीएम लेंगे तो एटीन आएगा, यहाँ पे बचेगा six plus two plus one और छः ये बचा नाइन बाय एटीन यानी कि वन बाय टू हो गया। तो आपका सीरीज़ हो गया टू माइक्रोफैरेड, ये आपका सीरीज़ कॉम्बिनेशन हो गया। इन्हीं को जो हमने पैरेलल में कनेक्ट किया तो आपका जो पैरेलल आया इस कॉम्बिनेशन से, यहाँ लिख लेते हैं C parallel will be equal to three plus nine plus eighteen, नौ और अट्ठारह और प्लस जब इनको हम ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा आपका तीस। तो इन दोनों का रेशो लेंगे तो C series divide by C parallel हो गया टू बाय थर्टी यानी कि one by fifteen. So based on this हम कह सकते हैं uh, आपका option number A one by fifteen would be the right answer.